हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग APK फ़ाइल को offline transfer करना सीखेंगे। जिस तरह से हम पहले xender या फिर shareit ऐप के थ्रू करते थे, तो उस तरह से हम लोग डायरेक्टली किसी भी ऐप को कैसे एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में transfer कर सकते हैं ये देखने वाले हैं। तो इसके लिए सिंपल आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में। तो आप Play Store में चले जाएँ और यहाँ पे आप फाइल्स लिख कर सर्च कर लें। ये एक गूगल का एप्लीकेशन है, तो इसे आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस वाले एप्लीकेशन का यूज़ करके हम लोग फाइल को transfer करने वाले हैं offline. इस ऐप का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह का शो करेगा। यहाँ पे आपको apps का ऑप्शन शो करेगा। तो जैसे ही आप apps पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जो भी apps इंस्टॉल है वो यहाँ पे शो करने लगेंगे। जैसे यहाँ पे मेरे फ़ोन के सारे apps शो कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे जिस भी ऐप को share करना चाहते हैं उस पर थ्री डॉट पे क्लिक करें और आपको share का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। एंड then आपके फ़ोन में जो भी share का ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे शो करेंगे। जैसे अगर आपका फ़ोन सैमसंग का है तो आपको क्विक share का ऑप्शन भी यहाँ पे दिखेगा, और अगर आपका फ़ोन सैमसंग के अलावा कोई अदर फ़ोन है तो आप यहाँ पे नियर बाई share भी यूज कर सकते हैं। ये हर एक फ़ोन में अभी होता है। तो आपको दूसरे वाले फ़ोन में भी नियर बाई share को इनेबल कर लेना है। इसके बाद आपको इस तरह से दूसरे वाले फ़ोन का नेम यहाँ पे शो करेगा। सिंपल आपको सेलेक्ट करना है एंड then आपका filetransfer हो जाएगा। तो इस तरह से आप किसी भी फाइल को offline transfer कर सकते हैं, आपको इंटरनेट का ज़रूरत नहीं है। आप उसे वहाँ पे इंस्टॉल भी कर सकते हैं। आप एक बार में एक से ज़्यादा एप्लीकेशन भी इस तरह से सेलेक्ट करके share कर सकते हैं। तो सिंपल इस तरह से आपको अपने apps को सेलेक्ट कर लेना है एंड then share पे क्लिक करके आपको नियर बाई share से आपको share कर देना है। तो इस तरह से आप जैसे पहले हम लोग xender या shareit से इंस्टॉल ऐप को share करते थे, उस तरह से अभी भी आप इसे share कर सकते हैं इस वाले ऐप को यूज करके। और आप जिस फ़ोन में share किए वहाँ पे आपको डाउनलोड में सारे एप्लीकेशंस दिखने लगेंगे जो आपने share किया, उसे आप सिंपली से इंस्टॉल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे किसी भी इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ा। ओके गाइस, इस तरह के और भी टेक्निकल वीडियोज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.